Hello and welcome to my channel. मैं एना फॉर बीकॉम स्टूडेंट। मैं आज आपके लिए बहुत ही मज़ेदार वीडियो लेके आई हूँ, जिसके अंदर हम करेंगे कल्चरल फैक्टर। ये है ये है major factor influencing consumer behaviour. Consumer behaviour को कौन से फैक्टर इन्फ्लुएंस करते हैं? इसके जो पहले के दो फैक्टर्स थे वो मैं पिछली वीडियो में करवा चुकी हूँ। अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो आप जाके पहले वो देखिए। सब आज हम करेंगे कल्चरल फैक्टर। ये है third factor influencing consumer behaviour को जो फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं। थर्ड फैक्टर के अंदर क्या है? A group of people are associated with a set of values and ideal that belong to a particular community. Cultural factor के अंदर का क्या होगा कि बहुत से ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं जो एक हमारी कम्युनिटी के अंदर रहते हैं, पर्टिकुलर कम्युनिटी के अंदर रहते हैं, जो बिलोंग करते हैं, वो अफेक्ट डालते हैं हमारे बाइंग बिहेवियर को। कंज्यूमर क्या बाय करेगा वो चीज़ें अफेक्ट डालती हैं कि हमारी हमारा कल्चर कैसा है, कल्चरल कम्युनिटी कैसी है। जैसे कि अब हमने देखा है, जैसे जो राजस्थानी साइड में जो राजपूतों का पहनावा होता है, लहंगा ऊपर कुर्ती, कुर्ता जो होता है उनका और फिर ऊपर दुपट्टा, ऐसा होता है। गुजरात साइड में अलग होता है, हरियाणा के अंदर सूट सलवार अलग पहनावा होता है, महाराष्ट्र के अंदर अलग तरीके के साड़ी डालते हैं वो लोग, उनका पहनावा अलग होता है। गुजराती जो ड्रेस होती है वो अलग होती है। तो हर एक जो कल्चर है वो अलग अलग होता है। तो जो उनका जो कम्युनिटी, जो पर्टिकुलर कम्युनिटी होती है वो भी हमारे बाइंग बिहेवियर को डिफाइन करती है कि हम किस टाइप के कपड़े लेंगे। अब हम जहाँ रहते हैं, जैसे माहौल के अंदर रहते हैं, हम उसी टाइप के कपड़ा पहनना पसंद करते हैं और उसी टाइप के कपड़े हमें लेने पड़ते हैं, तो हम उसी टाइप के कपड़े परचेज़ करते हैं। तो वो हमारे बाइंग बिहेवियर को इन्फ्लुएंस करता है। इसके अंदर सब पॉइंट्स दे रखे हैं इसके। सबसे पहला है कल्चर। कल्चरल क्या, कल्चर क्या होता है? Cultural factors includes the basic value, needs, want, preference. मतलब जो बेसिक वैल्यूज़ होती है उनको कल्चरल जो फैक्टर हो वो इंक्लूड करता है, जो हमारी नीड्स है जिसको हम प्रेफरेंस देते हैं। अब जैसे कि आ, आ, हम हरियाणा का ही एग्जांपल लेते हैं। हरियाणा हरियाणा के अंदर सूट और साड़ी ही पहना जाता है, तो वही चीज़ होती है कि हम उन्हीं कपड़ों को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं। बट अब जो न्यू जनरेशन है वो तो हर टाइप के कपड़े पहनती है, बट जो पहले की जनरेशन थी वो तो हरियाणा का जो पहनावा है वो तो है दामन, उसके ऊपर जो उसका कुर्ता होता है और फिर दुपट्टा, तो वो तो पहनावा अलग ही था हरियाणा के अंदर। और जैसे हम लगाएँ, मतलब हर हर एक जगह का कल्चर अलग होता है। हर एक जैसे पंजाबी होते हैं वो ज़्यादा सूट, उनकी हैवी सलवार और हैवी दुपट्टा इस टाइप के कपड़े पहनते हैं, तो पंजाब के अंदर अलग होता है। और मतलब अलग अलग जगह पे अलग अलग कल्चर होता है उनका और अलग अलग उनका बिहेवियर होता है। तो जो उसकी फैमिली है जहाँ वो लोग रहते हैं, इसके अंदर क्या होता है कि मतलब जो हमारा कल्चर है उस पर डिफाइन करता है हमारे बाइंग बिहेवियर को, भाई हम कैसे कल्चर के अंदर रहते हैं। उसके बाद है सब कल्चर। सब कल्चर के अंदर क्या आएगा, these sub cultures group shares the same set of beliefs and values. Sub culture can consist of a people from a different religion, caste, geographic and nationalist. इस सब कल्चर के अंदर क्या आएगा, जैसे हमारी क्या कास्ट है, कास्ट की मतलब जो हमारी कास्ट है उसके अकॉर्डिंग हम कपड़े पहने तो उसके अकॉर्डिंग ही हमारा बाइंग बिहेवियर होगा, हम किस किस टाइप के कपड़े फिर बाय करते हैं। अब मान लीजिए जैसे अब हम पहनावा देखें तो जो ब्राह्मण होते हैं और जो बनिए होते हैं उनके यहाँ साड़ियाँ डाली जाती है, तो उस कास्ट के हिसाब से हम कपड़े पहनते हैं। और जैसे अलग अदर कास्ट के अंदर अलग टाइप के कपड़े पहने जाते हैं, तो मुसलमानों के अंदर वो बुर्का वगैरह, मतलब हर एक जो कास्ट होती है उनकी अलग टाइप के कपड़े होते हैं, तो उनका जो बाइंग बिहेवियर होगा उस चीज़ को इन्फ्लुएंस करेगी उनकी कास्ट, उनकी वो जिस कास्ट से होंगे वो उसी टाइप का कपड़ा पहनना पसंद करेंगे, उसी टाइप का कपड़ा लेना पसंद करेंगे। इसके बाद है सोशल क्लास। सोशल क्लास के अंदर क्या होगा कि वो किस तरीके की सोसाइटी के अंदर किस तरीके का उनका सोसाइटी है, या फिर किस तरीके की उनकी क्लास है, किस तरीके का उसका स्टैंडर्ड है, जिस टाइप का वो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग वो जी रहे हैं उस टाइप के वो कपड़े पहनना पसंद करेंगे। अब आपका हाई स्टैंडर्ड है तो आप उसी टाइप के कपड़े पहनोगे, उसी टाइप का आपका बाइंग बिहेवियर होगा, आप ब्रांड को चूज़ करोगे। बट अगर आप मिडिल क्लास फैमिली से हो तो आपका बाइंग बिहेवियर उसी टाइप का होगा, आप बहुत सोच समझ के कपड़े लेंगे। Each and every society across the global has form of social class. इसके बाद है पर्सनल फैक्टर। फोर्थ फैक्टर इसका personal factor. These persons factors differ from person to person, therefore producing different participation and consumer behaviour. Personal इसके अंदर क्या आएगा कि अब अगर हम किसी मतलब पर्सनली हम किसी से मिलते हैं, वो हमें एडवाइस देगा यार तू यहाँ से कपड़े ले ले या फिर ऐसे कपड़े ले, मतलब हम किसी के जैसे कपड़े लेते तो हम एडवाइस लेते हैं यार मेरे को, अब मान लीजिए किसी के घर पे शादी है तो हम एडवाइस लेंगे कि भाई हमारे यहाँ शादी है तो हम क्या पहने, तो वो कोई एडवाइस देगा आप लहंगा ले आइए, कोई बोलेगा शरारा, तो मतलब अलग अलग तरीके की एडवाइस होती है, तो वो हमारे बाइंग बिहेवियर को अफेक्ट डालता है कि हमें कौन एडवाइस दे रहा है पर्सन टू पर्सन। हमें मतलब पर्सनल इसके अंदर क्या आएगा कि अब अगर हम किसी मतलब पर्सनली हम किसी से मिलते हैं, वो हमें एडवाइस देगा यार तू यहाँ से कपड़े ले ले या फिर ऐसे कपड़े ले, मतलब हम किसी के जैसे कपड़े लेते तो हम एडवाइस लेते हैं यार मेरे को, अब मान लीजिए किसी के घर पे शादी है तो हम एडवाइस लेंगे कि भाई हमारे यहाँ शादी है तो हम क्या पहने, तो वो कोई एडवाइस देगा आप लहंगा ले आइए, कोई बोलेगा शरारा, तो मतलब अलग अलग तरीके की एडवाइस होती है, तो वो हमारे बाइंग बिहेवियर को अफेक्ट डालता है कि हमें कौन एडवाइस दे रहा है पर्सन टू पर्सन, हमें मतलब किस टाइप की एडवाइजेज मिल रही हैं तो हम उसी टाइप के कपड़े लेके आएँगे।
इसके बाद है एज। एज तो सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती है बाइंग बिहेवियर को। अब मान लीजिए जो, अब जो न्यू जनरेशन के जो बच्चे हैं उनकी जो पसंद है वो अलग है, बट जो एज हो गए हैं, जो हम, जो न्यू जनरेशन जनरेशन से पहले के जो बच्चे हैं या पहले के जो लोग हैं, उनकी जो थिंकिंग है वो अलग होगी कपड़ों के लेके, उनका जो बाइंग बिहेवियर होगा, उनकी जो चॉइस होगी वो अलग होगी, बट जो यूथ की जो चॉइस होगी वो डिफरेंट होगी पहले की जो मिडिल एज के जो पर्सन है उनसे। Age is a major factor that influence buying behaviour. The buy the buying choice of a youth differ from the that of middle aged people. जो मिडिल एज्ड पीपल हैं उनसे डिफर करेगी जो आज की जनरेशन, जो आज की जनरेशन की जो यूथ है उससे डिफर करेगी जो मिडिल जो मिडिल एज है, या फिर जैसे कि अब हम जो नई जनरेशन है वो कपड़े लेके आती है तो जो वो मिडिल एज के बंदे हैं उनको वो कपड़े पसंद नहीं आते, बोलते ये कैसे कपड़े हैं, तो वो डिफर करती है। जो यूथ की जो जो पसंद होगी वो मिडिल एज वालों से नहीं मिलेगी, वो अलग होगी, तो वो बाइंग बिहेवियर को अफेक्ट डालती है। इसके बाद है income. Income has the ability to influence the buying behavior of a person. Higher income have give higher purchasing power to consumer. अगर आपके पास जितनी इनकम होगी उतने ही आप परचेज करोगे, आपके पास ज़्यादा परचेजिंग पावर होगी। इनकम डिफाइन करती है भाई आप किस टाइप का कपड़ा लोगे। अब मान लीजिए जैसे हम किसी शॉप के ऊपर जाते हैं तो जो प्रोड्यूसर है, जो सेलर है, वो हमसे एक ही बात पूछता है, भैया आपको कितनी रेंज तक कपड़े दिखाएँ। तो जो आपकी इनकम है वो डिफाइन करेगी। अब मान लीजिए आपकी जो आपके पास इनकम ज़्यादा है, आपकी इनकम ज़्यादा है, तो आप कंज्यूमर को क्या बोल, जो आप सेलर है उसको क्या बोलोगे, भैया आप कितनी भी रेंज का कपड़ा दिखाओ बट हमें पसंद आना चाहिए, चाहे वो कितनी ही रेंज का कपड़ा हो बट हमें पसंद आना चाहिए। तो उस चीज़ को अफेक्ट डालती है इनकम। अब आप को मिले ही सिर्फ जूतों के पैसे हैं, मान लीजिए आपके घर वालों ने सिर्फ आपको पाँच सौ रुपये दिए कि आप अपने जूते ले आइए, तो आप उसी, आपकी परचेजिंग पावर उतनी ही है कि आप सिर्फ एक शूज़ लेके मार्केट से आओगे मार्केट से। उसके बाद ऑक्यूपेशन। ऑक्यूपेशन क्या होगा? ऑक्यूपेशन आपके जो, जो कपड़े पहनने का तरीका होता है उसको डिफाइन करता है। अब मान लीजिए आप डॉक्टर हैं तो आप डॉक्टर के प्रोफेशन के हिसाब से कपड़े पहनेंगे, आप अगर इंजीनियर हैं तो आप इंजीनियर की ऑक्यूपेशन के हिसाब से कपड़े पहनोगे, अगर आप टीचर हैं तो टीचर के अकॉर्डिंग कपड़े पहनोगे। अब हमने देखा है कि कई जो स्कूल्स होते हैं उसके अंदर मतलब जो जीन्स वगैरह भी अलाउ नहीं होते, टीचर्स को ओनली सूट साड़ी मतलब ड्रेस कोड लगा दिया जाता है कि आप टीचर्स, जो भी टीचर है चाहे मैरिड है नहीं है, वो साड़ी डाल के आएगी, या और जो टीचर है वो सिर्फ सूट ही डाल के आएँगे, सूट लगा दिया। जो जेंट्स स्टाफ है वो सिर्फ कोट पैंट पहन के आएगा, या फिर ये मतलब एक ड्रेस कोड लगा देते हैं स्कूल वाले भी। तो जो प्रोफेशन है उसके हिसाब से ही आपको कपड़े पहनने पड़ते हैं। तो आप ऑक्यूपेशन भी आपके बाइंग बिहेवियर को डिफाइन करता है। अब आप टीचिंग टीचर हैं तो आप उसी टाइप के कपड़े खरीद के लेके आओगे। अब आप डॉक्टर हैं तो आप अपने ऑक्यूपेशन के हिसाब से कपड़े पहनोगे, आपके बाइंग बिहेवियर को डिफाइन करता है वो। A person tends to buy things that are appropriate his or her profession, वो वही कपड़े बाय करेगा जो उसके प्रोफेशन से रिलेट करेंगे। For example a doctor would buy clothes according to his profession. अब जो डॉक्टर है वो अब अकॉर्डिंग टू his profession ही कपड़े बाय करेगा। अब जो उसका प्रोफेशन होगा उसी के अकॉर्डिंग वो कपड़े बाय करेगा। While professor will be have a different buying pattern. अब प्रोफेसर का जो पैटर्न होगा बाइंग वो डिफरेंट होगा, डॉक्टर का अलग होगा जो, लेकिन जो प्रोफेसर है, जो कॉलेज के अंदर लेक्चरर है, उसका जो बाइंग प्रोफेशन होगा, जो कपड़े खरीदने का जो मतलब तरीका होगा, जो कपड़े खरीदेगा वो वो अलग होगा। इसके बाद अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट है लाइफस्टाइल। लाइफस्टाइल कैसे होगी? अब आपका रहने का तरीका कैसा है, आपका एटीट्यूड कैसा है। आप ये नहीं बोलते मेरा तो स्टैंडर्ड लेवल ही इतना है, तो उसका जो स्टैंडर्ड लेवल है, एटीट्यूड है, आप उसके अकॉर्डिंग ही कपड़े खरीदेंगे। मतलब आपके एटीट्यूड पे आपकी सोसाइटी है, आप किस टाइप की सोसाइटी में रहते हो। अब आप हाई क्लास सोसाइटी के अंदर रहते हो तो आप उसी टाइप के कपड़े पहनना पसंद करोगे हाई क्लास सोसाइटी के जैसे। अब आप मिडिल क्लास बंदे हैं, मिडिल क्लास आपकी फैमिली है, तो आप उसी टाइप के कपड़े पहनोगे जैसे मतलब अब वही बात है, अगर आपकी इनकम ज़्यादा है तो आप उसी टाइप के कपड़े पसंद पहनोगे। अब आपकी इनकम नहीं है, आपका हाई क्लास सोसाइटी नहीं है, तो आप मिडिल क्लास सोसाइटी से हो तो आप मिडिल क्लास के हिसाब से कपड़े पहनोगे, तो आपके वो बाइंग बिहेवियर को अफेक्ट डालती है। इसके अंदर है for example when a consumer leads to healthy lifestyle. अब कंज्यूमर हेल्दी लाइफस्टाइल जी रहा है, उसके मतलब अच्छी अर्निंग्स है, हर एक चीज़ अच्छी है, तो then the products he he buy will relate to healthy alternate to junk food. वो फिर जंक फूड की बजाय हेल्दी अल्टरनेट चूज़ करेगा, मतलब हेल्दी अल्टरनेट खाना पसंद करेगा वो जंक फूड की बजाय, अगर उसकी हेल्दी लाइफस्टाइल है तो। इसके बाद है fifth point and last, fifth and last, economic factors. Economic factor क्या होगा? The consumer buying habit and decision greatly depends on the economic situation of a country और अ मार्केट। जो मार्केट की सिचुएशन है उसके वो भी इफेक्ट डालती है कंज्यूमर के बाइंग बिहेवियर के ऊपर। अब जैसे कि इसके अंदर पॉइंट दे रखे है पर्सनल इनकम। अब आपकी जो जैसे आपकी कंट्री की इकोनॉमिक ही कंडीशन अच्छी नहीं है तो आपकी पर्सनल इनकम भी अच्छी नहीं होगी। अब आपकी पर्सनल इनकम अगर अच्छी है तो आप अच्छे से परचेज करोगे, आपकी परचेजिंग पावर इंक्रीज हो जाएगी। अगर आपके पास इनकम ज़्यादा है तो आप परचेज भी ज़्यादा करोगे।
When a person has a higher disposable income, अगर किसी आदमी के पास हायर डिस्पोजेबल इनकम होती है तो the purchasing power increase simultaneously. तो साथ उसके साथ साथ साइमल्टेनियसली का मतलब होता है उसके सा, मतलब साथ साथ उसके साथ साथ जो आपकी परचेजिंग पावर है वो भी ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगी। इसके बाद है फैमिली इनकम। अब आपकी फैमिली इनकम डिपेंड करेगी आपके बाइंग बिहेवियर के ऊपर। अब आप जैसे कि अब आपके जो घर में बंदे हैं वो सब जॉब पे हैं, सब अपने अपने वेल सेटल्ड हैं, तो अगर आप सब वेल सेटल्ड होंगे तो जो आपकी फैमिली इनकम है वो भी डिपेंड करेगी आप क्या कपड़ा बाय करोगे, क्या कपड़ा बाय करोगे, किस टाइप का कपड़ा आप पहनना पसंद करोगे, वो आपकी फैमिली पे डिपेंड करता है कि आपकी फैमिली की इनकम कितनी है। Family income is the total income from all the members of a family. अब फैमिली की अच्छी खासी इनकम है, सब जो बंदे वो ऑक्यूपेशन के अंदर है, सब बंदे अपना अपना काम कर रहे हैं, सब वेल सेटल हैं, तो आपकी आप जो कपड़े पसंद करोगे, बाइंग बिहेवियर होगा वो भी आपका बहुत अच्छा होगा। उसी तरीके से अगला पॉइंट है कंज्यूमर क्रेडिट। अब जो प्रोड्यूसर है, जो सेलर है, जो आपको सेल कर रहा है सामान, सेलर अगर आपको क्रेडिट फैसिलिटी प्रोवाइड करवाता है कि आप क्रेडिट कार्ड से ले लीजिए या कोई भी आपको फैसिलिटी प्रोवाइड करवाता है, तो आप क्रेडिट लोन देता है, क्रेडिट जो भी मतलब आप फिर ज़्यादा बाइंग करेंगे कि भाई आप, आप उसका बिहेवियर भी अच्छा होगा, और अगर आप उसे क्रेडिट में सामान देते हो तो फिर वो सोचेगा कि चलो क्रेडिट में दे रहा है, हम धीरे धीरे इंस्टॉल इंस्टॉलमेंट मेथड से उसको चुका देगा। इसके अंदर दे रखा है when a person When a person is offered easy credit to purchasing goods, it promotes higher spending. जब वो क्रेडिट के अंदर वो अगर आपको प्रमोट करेगा कि आप गुड्स ले जाइए तो आपकी स्पेंडिंग ज़्यादा हो जाएगी। Sellers are making it easy for the consumer. Sellers आसान कर देते हैं कि क्रेडिट में चीज़ें अवेलेबल करवा देते हैं in the form of credit card, easy instalment, bank loan. भाई आप इंस्टॉलमेंट में दे दीजिए, आप क्रेडिट कार्ड से पे कर दीजिए या बैंक लोन कर लीजिए। Higher purchase and many much credit option. जब अगर आपको जो सेलर है वो क्रेडिट में चीज़ें मतलब उधार में चीज़ें देने लग जाता है क्रेडिट कार्ड के द्वारा या इंस्टॉलमेंट में पे कर देना आप, तो आपकी जो परचेजिंग पावर है वो बढ़ जाती है, आप ज़्यादा परचेज करते हैं। इसके बाद है liquid assets. Liquid assets are those assets which can be converted into cash very easily. Liquid assets वो एसेट्स होते हैं जिनको आप हम इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं कैश के अंदर। तो हम लिक्विड एसेट्स हमारी डिपेंड करती है कि हमारा बाइंग बिहेवियर कैसा होगा। हम जल्दी से कोई हम एसेट्स लेके आए, उनको हमने सेल कर दिया, लिक्विड एसेट्स को सेल करने के बाद हमने जो भी परचेज करना हो हम कर सकते हैं, तो वो भी हमारे बाइंग वे आपके पास कितनी लिक्विड एसेट्स हैं वो भी आपको डिफाइन करती है। इसके बाद एट लास्ट पॉइंट है सेविंग्स। सेविंग्स क्या होंगी, आपकी कितनी सेविंग्स है वो भी अब आपके पास ज़्यादा पैसे आपने ज़्यादा, जैसे हम अब मान लीजिए बच्चों की बात लगाते हैं, जो बच्चे होते हैं वो अपने पैसे सेव करके रखते हैं, हाँ, वो सेव करते रहते हैं कि अब जो मिडिल क्लास फैमिली के बच्चों की बात बता रही हूँ मैं, जो मिडिल क्लास फैमिली के बच्चे हैं उनको क्या होगा, वो अपने अगर उनको कोई चीज़ लेनी होती है तो वो पैसे सेव करते हैं, वो सेव करते रहेंगे, वो सेव करते रहेंगे, करते रहेंगे। जब उनके पास अपने जो सामान उनको लेना है उसके पैसे इकट्ठे हो जाते हैं, उसके बाद वो चीज़ें लेने जाते हैं। तो उस आपकी सेविंग्स पे डिपेंड करता है कि आप किस टाइप का प्रोडक्ट लोगे, तो किस टाइप का सामान ले सकते हो। अब आपकी सेविंग्स ज़्यादा है तो आप उसी टाइप की आपकी परचेजिंग पावर होगी, उस टाइप का प्रोडक्ट ले पाओगे। अब आपकी सेविंग्स कम है तो आप उसी टाइप का प्रोडक्ट ले पाएँगे। A consumer is highly influenced by the amount of saving. वो सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है कि आपकी कितनी अमाउंट है सेविंग की, आपने कितना सेव कर रखा है। He and she wish set aside from his income. Income से अमाउंट है सेविंग की, आपने कितना सेव कर रखा है। He and she wish set aside from his income. Income से अलग आपने आपने कितना सेव करके रख रखा है वो सबसे ज़्यादा आपके बाइंग बिहेवियर को अफेक्ट डालता है। ये थी हमारी Digital marketing की यूनिट सेकंड। इससे पहले मैं यूनिट फर्स्ट भी करवा चुकी हूँ। ये जो सारे जो टॉपिक है जितने भी ये दिख रहे हैं आपको, online consumer behaviour, online customer behaviour process, factor of online customer behaviour, digital consumer characteristic, what are the new digital consumer habit, major factor influencing consumer behaviour, these all the topic covers in my videos, you can check. और जो भी इससे पहले की जो यूनिट है, यूनिट फर्स्ट Digital marketing की, वो भी मैं आपको करवा चुकी हूँ। अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी है तो वो जाके देख सकते हैं। मैं ये जो Digital marketing सब्जेक्ट है ये कॉमर्स के अंदर नया आया है, क्यों तो इसकी जो बुक है वो मार्केट के अंदर अवेलेबल नहीं है। तो ये जो नोट्स हैं ये हैंड में।